अब question number 5 solve करते हैं let x is equal to 591.6 over 382.6 दोनों side का log ले ले लोग x is equal to log 591.6 over 382.6 अब लोग के property इप्लाए होगी यहाँ पर log उपरवाला नमबर 591.6 minus नीचे वाला नमबर का log log 382.6 अब आप किल्कुलेटर के मदद से solve करें log 591.6 तो यह आ जाएगा आपके पास 2.7720 और यहाँ पर आएगा log 382.6 तो यह अंसर आ जाएगा 2.5827 अब आपकी मर्जी है क्योंकि जब करेकुलेटर से solve करते हैं पॉइंट के बाद बहुत सारे डिजिट्स आ जाते हैं आप जितने ज़्यदा डिजिट्स लेंगे उतना ही accurate answer आएगा पॉइंट के बाद आप तीन डिजिट्स ले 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 चार ले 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 पांच ले ले जितने आप लेंगे आपकी मर्जी है 20-2.5827 तो यहां आ जाएगा 0.1893 अब एंटी लॉग ले ले लेंगे तो एंटी लॉग जब लेंगे तो यहां पर एक्स रह जाएगा और यहां पर एंटी लॉग मैं साथ लेख देता हूँ क्या असानी होगी एंटी लॉग आफ 0.1893 अब आप यह जो एंटी लॉग है के रिकुलेटर के मद्दे से सॉल्व करेंगे अब ने क्या करना है शेट को बटन प्रेस कर दें लॉग वाला बटन प्रेस कर दें तो अब आ जाएगा आप यह वैल्यू लेख दें 0.1893 तो यह आपके पास आ जाएगा 1.546 तो यह आ गया हमारा फाइनल आंसर जान वाला पेप़ा दो जाएखब सा जाए ऑ्या वाला बटन आएपके पास घंगे दो कर दो साव